हेलो चाइल्ड आज हम क्लास सेकंड इंग्लिश रीडर चैप्टर नमबर फाइव दवोल्फ एंड दफ लूट इसके पहले वीडियो में आपने रेडिंग की थी इस लेशन की इसकी अब हम एक्सिसाइजस कम्प्लीट करेंगे प्रश्राइब अब आपको में आपको देखिया नेक्स्ट क्या है ज्वाइन दवार्ट विच गो टूगेधर दैन राइड देम इंडा सिपेस बिलोग ति आपको वर्ट्स ज्यौइन करना एक साथ यहां पर एक वर्ड धेर सारे वर्ड दिये हैं यहां पर धेर सारे वर्ड गिवन आपको दिये हुए हैं यहां से दो दो यहां से एक वर्ड लेना है यहां से एक वर्ड लेना है इन दोनों को क्या करना है एक साथ कर लेना है एक साथ करने के बाद हमें यहां पर हुआ है इसमें हमें क्या करना है राइड करना देखिंघमपल के लिए हमें अच्छा खिलाडी तो यहां से टह यहां से यहां से ले लिए कि एक अच्छा खिलडी क्षिक आपज़ा परिंग दी अच्छी करना है ठीक है तो देखिए यहांपर हो यह नहीं लिखा गया है अब यहां पर आपक्य क्या है डूरूल नहीं चोटा है कि अगल तें लिटिल क्या है यहां पर यहां पर रिखी लेटिल यहां पर क्या है लिटिल तो यहां पर लैम हो जाएंगा लिटिल लैम्प अब नेक्स्ट क्या है ग्रेडी ग्रेडी या नहीं लालची ठीक है तो यहां पर हम लिखते हैं ग्रेडी जे आर डवर टी ग्रेडी ठीक तो यहां पर यह वुल्फ है वुल्फ बहुत लालची रहता है ठीक है तो यहां ग्रेडी वुल्फ हो जाएगा ग्रेडी वुल्फ नेक्स्ट क्या है ब्लू ब्लू देखिए अंब्रेला क्या है है मारा blue color का है तो यह ब्लू umbrella हो जाएगा blue umbrella blue umbrella okay देखिए अब next क्या है आपका black ठीक तो black देखिए यहाँ पर black color का डॉक है आपका तो यहां पर क्या हो जाएगा black dog ऑग ओकी फिर next क्या है hot hot यानि गर्म तो गर्म देखिए यहां पर क्या है गर्म आपकी गर्म चाय है तो यहां पर क्या हो जाएगा hot tea यह आपका complete हो गया good player, little lamb, greedy wolf, blue umbrella, black dog, hot tea ओकी नेफ्स्ट देखिए आपको क्या है complete the phrases using the picture clue ओकी यानि जो हमारे pictures दिये हुए है उन सारे pictures के जो हमारे वाक्यांस दिये हुए है उसे complete करना है जैसे यहां पर देखिए one two three three हमारे lamb है sorry three ship है ठीक दो यहां पर क्या है धीर सारे है three हैं तो जब कहीं किसी भी चीजों के जुण देबारे में एक तरीकी से sense किया जाता है तो यहां पर भेरो का जुण्डय है तो यहां पर क्या देखिए sentence में क्या लिखा है एक्जांपल के लिए a giork of ship ज़ित्त भी फेड़ों को इसी तरीके से जएसे आपको कैप साइथ करें कि यहां पर इसका लिफ़्ा गैए कि भेड़ा है तो इसके जुंस को हंब क्या कहें हैं तो यह पर लिखेंगे आफ लोकॉप शीप खाणे यहां भेड़ों का छूण हो इसी तरह को जो आपके नाक्सट दिये हुए हैं उनसक्रों सब करना है क्योंकि ये आपका दिया था ठीक है है कि यह पर क्या है लेटनी न seri वन किने रिखेंगत नीग है रिखिंग होग छूंट तयार हो गया थिक तो US के लिए हम क्या वर्ड यूज करते हैं जब धेर साही लकडियों का जून तयार हो तो हम इसके लिए बंडल वर्ड यूज करते हैं ठीक है जहां धेर साही लकडियां हो तो वहां हम लिखेंगे अ बंडल ऑफ स्टिक्स, टिक, यहां पर क्या हो जाएगा, ध्यर साई लकडियों के लिए बंडल बोर्ड उस करते हैं, ट्यां लिखे बंडल, क्या हो जाएगा, बी अल्रेडी आपको गिवन है, तो क्या हो जाएगा अबी से, बंडल, बी, यू, एन, डी, ल, ए, बंडल, ओकी, नेक्स्ट यहां पर क्या हो जाएगा यह क्या है आपकी चावी है धेर सारी जब चावी होती है यानि कीज होती है तो वहां पर क्या करेंगी बंच यूज करेंगी क्या वर्ड यूज करेंगी बंच यानि धेर सारे चावियों का गुच्छा टिक तो यहां क्या हो जाएगा ब इसका भी क्या होगा बंच ही होगा मैं अब बंच औफ लार्स को को दिया सारे संध्लों का क्या है जुन ने ठीं है बहुत सारे फूल जहां एकठा होतेंक भाद धेर सारे होने का होने जब होता है तो हम वहां पर bunch वड्र योज गरते हैं ठीक है जहां धेर सारे flowers हों अब देखिए आपे next के हैं cards दीह हैं आपको तो यहाँ देखें a P. of cards और जहां धेर सारे cards हों तो जब ठीर सारे कार्ट्स हो तो उसके लिए हम क्या word यूज़ करते हैं? Pile Pile का means भी क्या होता है? जुन्डी होता है लेकिन उसे हम कार्ट्स के लिए यूज़ करते हैं ठीक तो यहां हो जागा P-I-L-E Pile इसका means क्या होता है? जुन्डी ठीक है? अब देखें नेक्स्ट क्या है? धेर सारे यहां पर स्टोन्स है और H-डास आफ स्टोन्स ठीक धेर सारे जहां छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे स्टोन्स होते हैं वहां पर उन सारे स्टोन्स के जुन्ड को हम क्या कहेंगे? हीप हीब का मीन्स भी क्या होता है जूंड होता है लेकिन यह पत्थरों के लिए यूज किया spear cumplis यहां पर यह अपका फिनिश होगा नगिंघ किया अपको क्या है अब पपका। the silent letter in these words okay pick out the silent letters in these words यानि जो हमें यहाँ पे सारे words दिये हुए है इसमें कौन सा silent word है silent sorry silent letter है कौन सा अक्षर silent है कुछ ऐसे सब्द है जिने हम पढ़ते टाइम क्या करते है उस अक्षर का उस अक्षर को हम read नहीं करते पढ़ते नहीं जैसे यहाँ पे लिखा है no ठीक है तो यहाँ देखी n o w लेकिन बहुत से लोग no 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 कर नो पढ़ लेते no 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 लेकिन यहाँ इसे no नहीं पढ़ा जाता है यहाँ पर k silent हो जाता है इसे no पढ़ा जाएगा no means होता है जानना ठीक है तो हम क्या पढ़ेंगे इसे no पढ़ेंगे यहाँ पर k क्या हो जाएगा silent हो जाएगा तो यहाँ पर silent letter कौन सा हो गया k तो जो भी इन सारे words में जो silent letter है उसे हम इस circle में क्या करना है लिखना है ठीक है तो इस word में कौन सा letter silent है k हम यहाँ k लिखेंगे उसी तरह next यह क्या है यहाँ पर दिया है night तो कुछ लोग पढ़ते हैं night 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 लेकिन इसे night नहीं पढ़ेंगे इसे night पढ़ेंगे और k यहाँ पर क्या हो जाएगा silent हो जाएगा तो यहाँ पर silent letter कोन हो जाएगा k तो उसी silent letter को हमें यहाँ क्या करना है circle में लिखना है कौन सा silent letter है यह तो हम यहाँ क्या feel करेंगे k next इसी तरह यह भी करना है wrong wrong में क्या है w silent wrong वरॉंग नहीं कहते हैं से wrong पढ़ते हैं तो यहाँ पर क्या हो जाएगा डबली इन सारे वर्ड्स को आप नोटिस करिएगा जब भी आप बुक रेडिंग करिएगा जब आपको यह सारे वर्ड्स मिले तो आप इसे ऐसे स्पीक करोगे वॉर्ण नहीं पढ़ोगे से रॉंग पढ़ोगी ठीक है तो यहां पर क्या होगे W साइलिंट वर्ड लेडर हो गया आपर असी तरह यहां पर क्या दिया है नाइफ यानी चाकू इसे क्या कहते हैं नाइफ का मिनस चाकू होता है है wrong मतलब कोई चीज़ें आप से गलत हो जाती तो उस वहां पर रांग बडिवूज करते हैं ठीक है रांग हो गया गलत हो गया ठीक है नाइफ यानी चाकू अब यहां पर कनाइफ नहीं पड़ेंगी यह पड़ेंगे नाइफ तो यहां पर क्या हो गया silent हो गया है ओके यानि जितने भी यहां पर फिलिंदा ब्लैंक्स दिये हुए हैं यहां पर हमें क्या फील करना है यह सारे लेटर्स को फील करना है और जब आप इसे लिखोगे तो हमें एक न्यू वर्ड मिलेगा जब भी हम जैसे ही हम यहां पर लेटर फील करेंगे वहां पर हमें एक न्यू word बन जायागा ठीक जैसे example के लिए यहां पर देखिए क्या रिखा a m b तो उसमें से हम यहां first वाले में क्या फिल करेंगी l तो यहां क्या हो जागा lamb देखिए एक new word बना lamb lamb यानि धेल का बच्चा ठीक next आपके क्या है ring ring रिंग दिया है तो हम यहां क्या फिल करेंगे b bring यानि किसी चीजों को लाने के लिए यूज के रहता है bring bring यानि लाना ले जाए ठीक next क्या है l u t e l u t e यहां पर हम क्या फिल करेंगे f तो यह क्या बन जाएगा flute यानि बासुरी फिर क्या है u s i c इसके आगे क्या फिल करेंगे m क्या बनेगा यह music अब next आपके क्या है o u and d तो यहां क्या फिल करेंगे s तो यह क्या बनेगा sound ओके sound फिर next आपके क्या है l o c k तो यह क्या फिल करेंगे f यह क्या हो जाएगा flock ठीक फ्लॉक मिंस क्या होता है जुंड अब क्या है r a i s e ठीक तो यहां पर हम क्या फिल करेंगे p praise यह क्या हो जाएगा praise means यानि presence ठीक देखिए यह feel हो गया यह भी हो गया यह भी हो गया यह और यह भी हो गया आपका यह भी feel हो गया यह भी feel हो गया क्या बचा आपका w तो हम यहां पर क्या feel करेंगे डेबलू लेकिन डेबलू जब हम यहां फील कर रहे हैं तो डेबलू हडबली पी यह कोई मीनिंग नहीं बन रही है तो ठीक है यहां पर यह क्या हो गया रॉंग है आप यहां पर क्या फील करोगी एस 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 डबली पी शिप शिप यानि भेड तो आप नेक्ट देखिये आपका क्या है write the names of the animals in this crossword to get the name of a musical instrument write the name of the animal यानि in this crossword यह जो हमारे यहां पर देखें boxes दिये हुए हैं इसमें जितने भी हमारे यहां pictures दिये हुए हैं ठीक हैं जितने भी हमारे animals यहां पर देखें बने हुए हैं उनके हमें क्या करने हैं यहां पर name इसमें feel करना है ठीक तूँ get the name of a musical instrument और जैसे ही आप इसे feel करोगे यहां पर इन सारे जानवरों के नाम आप यहां पर feel करोगे उनकी spelling यहां लिखोगे जैसे ही आप लिखोगे तो आपको एक उन इन सब की spelling में से मिलकर एक musical instrument का नाम बनेगा ठीक यहांने कि कोई एक musical instrument का इन सारे जानवरों के नाम नाम के अक्षरों में से मिलकर एक musical instrument का नाम बनेगा इसलिए धेखिए यहां पर highlight कर दिया गया है さरकल सरकल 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 यहां पर देखे इतने सारे सरकल बन गया है ठीक है तो हम यहां पर क्या करेंगे यह क्या है हमारा फॉक्स है तो हम यहां क्या लिखेंग यहां पर देखिए एफ ओ एक्स फॉक्स हो गया ठीक अब यहां क्या दिया है आउल ठीक यह आउल है यह माउस है यह टाइगर है यह अलिफैंट है तो देखिए पहले अब यहां बरोगई को कि अब यहां वाक्स हो गया पहले आप यह पर क्या क्लो, यहां पर मुझिकल इस लेसं में आपने इसे सथ्प्तुपनेовор है, निसे सब्सक्राइब करेंगे। फ्लूट तो हम यहां फील कर लेते हैं फ्लूट अब देखिए इससे बन जाएगा आपका अनिमल्स की नेम भी देखिए यहां यहां पर ताइगर यहां पर देखिए माउस यहां पर आउल हो गया यह क्या है फॉक्स फॉक्स ओ डबलू एल आउल एम ओ यू एसी माउस टी आज़ी यहां टाइगर एल ईपी एच एंटी एलिफैंट हाथी इन सारे चैनवरों के नाम से मिलकर देखिए एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बन गया एफ ल यू टी फ्लूट फ्लूट अब आपकी यहां पर पूरी एक्सेसाइजस कंप्लीट होगी है